में जाक तो रखने हैं वाले जोस्तों अभी हम आपको दखाने जा रहे हैं डोटा का एक और एरिया ठाटरी ठाटरी में देख सकते हैं जैसे चनाव हमारे अलाके से जो चनाव अखनूर वगेरा रियसी उन अलाकों से होकर जाता है मगर ये कुछ चनाव जो है मिलकर जो है एक ही चनाव बनकर आगे जो जाता है तो उसी के बीच में आपको दखा रहा हूं ठाटरी में जो चनाव जो है पाटर मचल उस से जो आ रहा चनाव वो एक है और ये जो ठाटरी से उपर से आता है ये भी एक चनाव और है तो यह मैं आपको ठाटरी का चुनाव दखा रहा हूँ आप देख सकते हो यह भी पीछे से यह भी काफी मातरा में पानी आता है और इस से आपको हम दखा रहे हैं यह आगया ठाटरी की मैन वारकेट यहां से आगया आजाती है और अभी जो हम आपको दिखाएंगे वो दिखाएंगे यहाँ जो चश्मा है एक बहुत ही अच्छा चश्मा जो पानी यहाँ है वो पानी भी हम आपको दिखाएंगे और यह ठाठरी का इलाखा पड़ता है और यहाँ से नीचे जो है आपको चिनाब दिखेगा और इस सैड से जो पाडर मचेल किष्टवार के लिए जो रोड जाता है वो जाता हुआ यह रूट है और पीछे से चिनाब जो आता हुआ और इस सैड से आप देख सकते हो बहुत ही डेंजरस डेंजरस जो है आपको पहा और इस से आगे का जो एरिया है ये डोड़ा ठाटरी आ जाता है और यहां हम अभी आपको जो है ठंडा पानी के दर्शन करवाएंगे ठंडा पानी दखाते ही यहां जो निचरली वाटर है जो पहाडों की शान होती है खास करके निचरल वाटर वो आपको अभी दखाएंगे तो यह है यहां का निचुरल वाटर और हमारे पंड़त जी हमारे साथ है जो आज की इस यात्रा को लेकर जा रहे हैं और यहां अभी जो है हम पानी का एंजॉय करने पानी पीने के लिए रुखे हुए हैं तो आप यह देख सकते हो निचुरल वाटर और यहां नहाने के वहस्ता आरन 6 यो पानी सब्रेसजों से पीछे बहुत ही गर्मिगों के दीनव में जो दिख सकते हैं यहां से पीछे भी आपको दोखाएंगे तो यह दो आप देक्सकते हो फानी कि और जब सब्सक्राएं हुए हैं वह सारे इन्जॉय कर रहे हैं इस निचरल वाटर का और आप कभी जब आएं तो आप इस पानी का जरूर अनंद लें और ठाटरी में जरूर विजट करें और यहां से शनान करके जरूर जाएं तो बहुत-बहुत धन्यवाद आपका और यह रहा पीछे से जो को